मार्केट में मिलने वाले banana chips को आज हम बनाएँगे घर पे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। इनको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है और इनका टेस्ट और टेक्सचर एकदम मार्केट में मिलने वाले banana chips की तरह आता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना। तो banana chips बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये Raw Banana लिए हैं। तो अब हमें इनको पील करना है। तो इनको पील करने के लिए सबसे इजी मेथड है कि हम इनका ये साइड्स को हम इस तरह से कट कर देंगे और बीच में हम इनमें हल्का सा कट लगाएँगे। तो यहाँ पे हम बहुत डीप कट नहीं लगाएँगे, एक हल्का सा हम इस तरह से कट लगाएँगे और आप इसको अपने हाथ के थंब से इस तरह से निकालेंगे ना तो इसका छिलका ना बहुत ही ईजी तरीके से निकल जाता है। ये बहुत ही ईजी तरीका होता है छिलका निकालने का, या फिर आपको जिस तरह से आप कंफर्टेबल हो इसको पील करने में, आप उस तरह से भी इसको पील कर सकते हैं। पीलर से इसको पील करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो मुझे ये मेथड इजी लगता है, मैं इसी तरह से banana को पील करती हूँ। तो हम सारे बनानास को इसी तरह से पील कर कर लेंगे और अब हम इसको पानी में रखेंगे क्योंकि banana तुरंत से काले पड़ जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे इनको पानी में डुबो के रखा है और अब हम इनको निकाल लेंगे। तो हम इनको निकाल के एक किचन टॉवल में रखेंगे और इनमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है ना वो सारा अच्छे से साफ़ कर देंगे, क्योंकि हम इनको फ्राई करने वाले हैं तुरंत से। अगर इनमें पानी रहेगा तो फिर तेल में जाते ही वो आ, आपके हाथ में पड़ सकता है तो ऑयल, इसीलिए हम इनको अच्छे से साफ़ करेंगे जिससे इनमें कोई भी एक्स्ट्रा पानी ना रहे। और अब हम एक साइड गैस के ऊपर ऑयल गर्म करने के लिए रख देते हैं और अब हम इनके चिप्स बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हम, मैंने यहाँ पे ये पोटैटो स्लाइसर लिया है और इसी से अब हम इनके चिप्स बनाएँगे। तो यहाँ पे चिप्स बनाने के लिए आप इनको ना, हमें बहुत ज़्यादा पतला स्लाइस रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा मोटा। तो यहाँ पे आपको जिस शेप में चाहिए आप उस शेप में चिप्स बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे बहुत ज़्यादा पतले स्लाइस नहीं किए हैं। तो हम इसी तरह से banana chips बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने अभी एक ही केले के चिप्स बनाए हैं, क्योंकि हम सारे एक साथ बना के रख लेंगे तो ये तुरंत से काले पड़ जाएँगे। तो ये देखिए, अगर आपके पास पोटैटो स्लाइसर नहीं है तो आप नाइफ़ से भी इनको ऐसे पतले स्लाइसेस में कट करके इनके चिप्स बना के तैयार कर सकते हैं। तो पहले हम इतने चिप्स फ्राई कर लेते हैं और फिर हम बाकी के चिप्स बाद में बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे अभी दो banana के चिप्स इस तरह से बना के तैयार किए हैं और अब हम क्विकली इनको फ्राई कर लेते हैं, वरना ये तुरंत से काले पड़ सकते हैं। तो यहाँ पे ऑयल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें एक बार में जितने भी यहाँ पे banana chips हमारे आएंगे ना, हम उतने इसमें डाल देंगे। बहुत ज़्यादा भी हम ऑयल में ऐड नहीं करेंगे।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक बैच डाल दिया है और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। हम इनको हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है, वरना ये क्रिस्पी नहीं रहेंगे। तो इनको फ्राई करने में तीन से चार मिनट का टाइम लग जाता है। तो हम इनको इसी तरह से उलट पलट के फ्राई कर लेते हैं जब तक, या फिर जब तक इनमें एक अच्छा सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता तब तक हम इनको फ्राई करेंगे। तो इस बात का ध्यान रखना है कि गैस गैस का फ्लेम हम यहाँ पे लो रख, लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम हमें नहीं रखनी है यहाँ पे। और अब आप देख सकते हैं कि इनमें थोड़ा सा कलर आना स्टार्ट हो गया है। तो एक बार हम इनको इस तरह से स्टर कर लेते हैं। तो इनको बनाना बहुत ही आसान है, ना ही हमें इनको धूप में सुखाना है, ना ही हमें इनको बॉईल करना है। आप डायरेक्ट इनको चाहें तो इसी तरह से ऑयल में भी स्लाइसर से स्लाइस करके तुरंत ही ऑयल में ऐड कर सकते हैं, बट वो मेथड थोड़ा सा रिस्की हो सकता है क्योंकि ऑयल आपके हाथ में पड़ सकता है। तो ये देखिए हमारे चिप्स में अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है। तो फ्राई करते टाइम ही हमें पता लगने लगता है कि हमारे banana chips फ्राई हो चुके हैं, इनमें क्रिस्पीनेस आ चुकी है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे इस तरह एक स्ट्रेनर में, जिससे एक्स्ट्रा ऑयल जो भी होगा वो निकल जाएगा। और अब हम बाकी के अपने बचे हुए banana chips इसी तरह से सारे फ्राई कर लेंगे। तो हमने अपने सारे banana chips इसी तरह से फ्राई कर लिए हैं। अगर आपको इनमें मार्केट में जो banana chips मिलते हैं वो थोड़े से येलो कलर में होते हैं, तो आप चाहें तो इनमें पहले थोड़ा सा हल्दी लगा के रख सकते हैं banana chips में, फिर उनको फ्राई करिए। पर उस तरह से क्या होगा, जो हमारा ऑयल बचेगा ना वो सारा येलो हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे इसमें हल्दी ऐड नहीं करी है। तो हमने सारे चिप्स अपने फ्राई कर लिए हैं और अब यहाँ पे एक बोल में मैंने बहुत थोड़ा सा Red chilli powder ऐड किया है, थोड़ा सा Salt ऐड करेंगे हम इसमें। और अब हमने अपने banana chips जो फ्राई करके रखे हैं ना वो हम इसमें मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे जब चिप्स एकदम ठंडे हो जाए तब हम इसमें मिर्च और Salt वाले मिक्सचर में हमें इनको इस तरह से टॉस करना है। तो हम इनको अच्छे से हल्के हाथ से ऐसे मिक्स कर देंगे, जिससे Salt और मिर्च जो है ना banana chips में अच्छे से एकदम कोट हो जाए। तो ये देखिए हमारे चिप्स एकदम बन के तैयार हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनते हैं ये, एकदम मार्केट में मिलने वाले banana chips की तरह ये बन के तैयार होते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है ये, आप देख सकते हैं। तो आप एक बार इस तरह से इनको ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।